नमस्कार दोस्तों स्वागत था आपका आज की नई वीडियो में और रिसेंटली आपने देखा ही होगा के एक ट्वीट आया यूरियन मिनिस्टर हरदीब सिंग पूरी जी की ट्वीटर टाइम लाइन पे के रोहिंग्यास जितने भी रह रहे हैं दिल्ली में उनको फ्लैट दिया जाएका यूनियन गौर्रमेंट की तरफ से ये फ्लैट होंगे एडिव्योस काटेगरी के बक्रवाला एरिया दिल्ली जो वेस्टर साइट पर पढ़ता है और इसके बाद काफी बवाल शुरू हो गया ऑनलाइन काफी सारे न्यूस पोर्टल कल की ब्रेकिंग न्यू हैं आप इनको क्यों फ्लैट्स प्रोवाइड कर रहे हैं EWS फ्लैट जो एकनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए जो बनाए गए हैं और जो टैक्सपेर के पैसे से बनाए गए हैं जो दूसरे देशों से विस्थापित बाकी धरम के लोग हैं हिंदू हैं सिख हैं जो अफगान स्थान से आये हैं आप उनको नहीं दे पारे जो कश्मीरी हिंदू है उनको आप प्रोवाइड नहीं कर पारे बेसिक फैसिलिटीस और इनको आप फ्लैट देंगे दरसल इस हीम्म्छी में ये कहा गया कि तो इसके बाद काफी सरकार को विरोध जहलना पड़ा और ये सारा जो मामला था वो हुआ किस वजे से दरसल एक वैबसाइट है ANI वैबसाइट यह आप देखेंगे उसी ANI वैबसाइट पे एक आर्टिकल पब्लिश हुआ कि रोहिंगया रिफ्यूजिस इन डेली तो गैट अब ये आर्टिकल किस बेस पे पब्लिश हुआ था जो क्या रिपोर्ट थी जो इनको सोर्सिस से पता चला इन्होंने आर्टिकल पब्लिश किया वो मैं आपको आगे पताऊंगा अभी हम थोड़ा बेसिक समझ लेते हैं कि इस सारी कॉन्फूजन एक्चुली हुई क्यों तो इस वेब साइट का आर्टिकल ही हरदीव सिंग पूरी जी ने अपने ट्वीट पे शेर किया या आप देखेंगे दूसरी साइट मैंने एक साइट आर्टिकल लगा है दूसरी साइट हरदीव सिंग पूरी जी का ट्वीट लगा है इन्होंने इसी आर्टिकल को कोट किय था और इसी के बेसिस पे इन्हों ने ये टूईट किया और इन्होंने थांक्स भी बोला यूनियन मिनिस्ट्री को अपनी और नरेंद्र मोदी जी को जो प्राइं मिनिस्टर है और इन्होंने basic facilities के साथ बने हुए EWS category के फ्लैट दिये जाएंगे round the cloud security होगी और यह decision लिया गया है after high level की meeting over the accommodation of Rohingyas in national capital was held यह कहां पे हुई थी और किसके अध्यक्षता में हुई थी दिल्ली chief secretary की अध्यक्षता में यह हुई थी meeting और इस meeting में the meeting was chaired by chief secretary of Delhi and was attended by senior officials of Delhi government, Delhi police and ministry of home affairs तो इसमें तीन जो हैं सरकारों के तीन प्रक्ष शामिल थे दिल्ली government थी दिल्ली police थी और ministry of home affairs इस meeting में यह meeting जो थी last week जुलाई में की गई थी और इसमें यह बोला गया था दिल्ली सरकार की तरफ से के हमें हर महीने 7 लाग रुपए जो है वो खर्च करना पड़ रहा है रेंट के रूप में और जो सुविधायां दी जाती है जो किराया वगरा है जमीन का जो फ्लैट्स हैं बक्कर वाला विलेज आउटर डेली आउटर वेस्टर डेली की तरफ पड़ता है यह जो नजवगड़ एरिया जनकपूरी की साइड अगर आप जाएंगे वहां पर पड़ता है तो वहां पर इनको फ्लैट देने की इननों है request की और वहाँ पर 200 फ्लैट बनाये गए थे जो एकनोमिकली वीकर सेक्षन काटेगरी के लिए थे उस उन फ्लैटों में ये दिल्ली गवर्मेंट की तरफ से request हुई कि आप इनको वहाँ shift कर दीजिए अब इस meeting के अंदर दिल्ली पुलिस को ये आदेश दिल्ली पुलिस वर instructed उनको आदेश दिया गया ओके आप इनको security प्रोवाइट करेंगे premises के अंदर जहां भी ये फ्लैट लोकेट होंगे social वेरफार department of Delhi government had been ordered to ensure basic facilities like fan मतलब उनको पंखा basic सुविदा है तीन टाइम का खाना landline phone TV और recreational facilities in the new campus ये सारी facilities इनको दी जाएंगी ये दिल्ली सरकार की तरफ से request की गई थी union ministry को union government को दिल्ली government has been ordered to equip the flat with basic amenities and hand it over to FRRO for a regional registration office which will facilitate the shifting of Rohingya into these flats ठीक है उसके बाद during COVID NDMC had provided these flats in the Bukkrawala areas to Delhi government for isolation of suspected cases of coronavirus infection तो COVID के टाइम पे NDMC ने ये flats जो है वो दिल्ली government को offer किये थे कि आप isolation के लिए इनको यूज कर सकते हैं patients की उसके बाद जितने भी Rohingyas हैं जो shift किये जाएंगे इन फ्लैटों में उनकी एक unique ID बनेगी United Nation High Commissioner of Refugees के नाम से और इनकी details जो हैं वो record पे रहेंगी सारा इस article के अंदर था अब उसके बाद जब हरदीब सिंग पूरी ने अब आप देखी रायता कैसे पहलता है पहले इस article ने मतलब इस website ने article publish किया उस article को हरदीब सिंग पूरी ने quote करके अपना tweet किया उसके बाद दोबारा से इस website ने ANI website ने हरदीब सिंग पूरी का जो tweet था उसको quote करते वे एक और article चाप दिया के हरदीब सिंग पूरी ने गौवर्मेंट के इस decision को बहुत ही सराहा है तारीफ करी है और उनके जो flat देने का decision है उस पर बहुत ज़्यादा thanks बोला है सरकार को और PM Modi को और उसके बाद तो line लग गई जितने भी news publication houses है या online news portals है जितनी भी media है वो इसको इतना बड़ चड़कर article इस पर publish होने लगे तुरंद जल्दी से जल्दी मतलब कोई clarification का wait नहीं किया गया confirmation का wait नहीं किया गया बस सबको ये होड लगी हुई थी कि सबसे पहले हम breaking news दे दें अपनी website पर अपने article पर और audience जो traffic है जो millions followers viewers और सब कुछ है वो आ जाए जल्दी से जल्दी और हम सबसे पहले उसके मतलब breaking news break करने वाले बने YouTube पे भी लोगों ने इतने बड़े-बड़े जो मतलब media houses हैं institutes हैं जो मतलब training दे रहे हैं बच्चो अने दीजिए धड़ा धड़ वीडियो बनाई जा रही थी कल के फ्लैट्स मिलने रोहिंग्या इसको भारत सरकार का बड़ा फैसला यह वो और online आप देखे टेलिग्रफ का आर्टिकल देखिए यह रोहिंग्या refugees to get flats protection police protection आउटर टेली बक्करवाला Indian Express ने छाप दिया कि हाँ वही फ्लैट मिलने वाले इनको हर्दीव सिंग्पूरी की तरफ से बयान आ गया है अब जब इतना जाधा बवाल होने लगा लोग government से questioning करने लगे जो मतलब ex government officers रह चुके हैं उन्होंने phone मिलाने शुरू कर दिये inquiry करने शुरू कर दिए ट्वीटर पे government को बोलना टैक करना शुरू कर दिये government officials को ministry को उसके बाद home ministry आप सोची ग्रह मंत्री जो ग्रह मंत्री है अमिश शहा का जो office है home minister कार्याल है वहां से official tweet पे announcement करनी पड़ी के with respect to news reports in certain section of media regarding rohingya illegal foreigners it is clarified that ministry of home affairs has not given any direction to provide AWS flats to rohingya illegal migrants at बक्करवाले निव डेली ये thread इन्होंने share की तीन tweet की threat थी है उसमें फिर दूसरा tweet ये था government of Delhi promised to shift the Rohingyas to a new location MHA has directed the GNC TD to ensure that the Rohingya's illegal foreigners will continue to the present location at as MHA has already taken up the matter of their deportation with concerned country through MEA illegal foreigners are to be kept detention centers till their deportation. As per law the government of Delhi has not declared the present location as a detention center. They have been directed to do the same immediately. I hope आपको समझ में आ गया होगा हिंदी में दो बारा समझाता हूं जिनको नहीं है ट्वीट समझ में. गौर्मेंट ने जो यूनियन गौर्मेंट है Central Government है उसने दिल्ली गौर्मेंट को बोला था कि आप इनको detention center में shift कीजिए ये जो टेंटों में रह रहे हैं या तो इसको डिकलेर कीजिए कि detention center है लेकिन दिल्ली सरकार ने वो ना तो उनको नई जगा शिफ्ट करा ना उसको डिकलेर करा जहां वो रह रहे हैं detention center और दिल्ली सरकार ने एक लैटर लिखके बोला कि आप इनको फ्लैट प्रोवाइड करिये इसलिए गौर्मेंट की तरफ से ये प्रोसीजिंग अभी च इंचालित होगी चलेगी आगे लेकिन मीडिया में इस को इतनी जल्दी जो है फैलाया गया ब्रेक न्यूस ब्रेकिंग न्यूस के वज़ाए से के लोगों में मिसंडेस्टेंडिंग हो गई लोगों ने कुछ और समझ लिया और यह सारा जो है मिसकम्यूनिकेशन हो गया उ सब्सक्राइब कर दिया और उसके बाद देखिए अब जिस वेबसाइट की वज़े से रायता फैला था उसी वेबसाइट ने फिर से तीसरी बार एक आर्टिकल पब्लिश किया इस चीज को क्लारिफाइब करने के लिए कि मिनिस्ट्री ओफों अफेर्स ने डिरेक्शन दे दिया है कि कोई EWS फ्लाट वगरा रोहेंगे आज को नहीं दिये जाएंगे तो ओनलाइन किस तरीके से मिस कम्यूनिकेशन और मिस इंफर्मेशन फैलती है इसका सबसे बढ़िया उधारन ये कल की न्यूज बनी है अगर आप इसको एनलाइस करेंगे तो और मेरी आप से रि ताकि उस चीज को आप खुद कंफर्म कर सके कि हाँ ये फैक्ट है ओनलाइन कुछ भी हो सकता है लोग व्यूज के लिए यूट्यूबर्स और ओनलाइन मीडिया पोर्टल्स या न्यूज पब्लिकेशन जो होती है ओनलाइन ये व्यूज के लिए या ओनलाइन मतलब इनका यूटिलाइस कीजिए बिल्कुल काम डाउन रही है शान्त रही है किसी भी न्यूस पर अफवा पर तुरंत रियाक्ट मत कीजिए और आपको पता है इस अफवा का कितना बुरा असर हुआ जो पाकिस्तान से रिफ्यूजी जाया हुए है जिनको वहां से भगाया गय मिल रहे हैं इतने बुरे हाल में रहे हैं कि लिए लोगों को सरकार कुछ नहीं कर रहिए चाया वो स्टेट गॉश्मच्ट हो चाहे वो सेंत्रा मिनिस्ट्री उसके लिए लोग ट् Commonwealth पर अभियान चला रहे है चंदा एक अक्ठा किया जा 좀 चिन्हालात है अब यह सारा जो मामला था कि इनको refugees को जो है flats दिया जाएगा रखा जाएगा यह सारा मामला क्या था अब आते हैं उस refugee convention 1951 and 1967 का जो प्रोटोकॉल है जिसका हवाला दिया जा रहा था हरदीब सिंग पूरी ने भी दिया था कि हम उसका सम्मान करते हैं अपने tweet में लिखा था आप आप ट्वीट जाकर चेक कर सकते हैं वैसे मैंने इस वीडियो में भी डाला है उसका screenshot अगर आप रिवाइंड करके देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा तो यह United Nation की Multilateral Treaty है इसमें यह बताया गया है कि refugee कौन होता है और उसके rights क्या है as an individual उसको asylum कौन दे सकता है और किसको asylum मिल सकता है यह responsibility उन nations की है जो जहां पर वो जाते हैं और इसका core principle जो था is non-refuelment which asserts that a refugee should not be returned to country where they face serious threats to their life or freedom के मतलब उस refugee को वापस वहां नहीं भेजा जा सकता जहां से वो भाग कर आया है अपनी जान बचाने के लिए उसके बाद 1967 में 1967 में प्रोटोकॉल और आइड हुआ इसमें जिसके अंदर इसमें से geographical और religious जो पार्ट था वो हटा दिया गया मतलब जो एक धरम की लोगों के एक उपर रोक दिया मतलब हमारा geographical जो है वो बदल जाएगा अ हम अब एक धरम के लोग हैं हम दूसरे धरम के लोगों का एकसेप्ट नहीं करेंगे इस तरह का जो था ना वो जो बाउंडेशन थी वो भी हटा दी गई और लेकिन इंडिया ने इसको साइन नहीं किया इंडिया इसका सिगनेटरी नहीं है इंडिया ने ये ट्रीटी साइन नहीं की ना प्रोटोकॉल साइन की तो इसलिए इंडिया के ओपर कोई भी प्रेशन नहीं डाल सकता कि आप इनको शेल्टर दीजिए या इनको रखिए अपने स्टेट में वैस्ट जो बांगला देश है बांगला देश इनको नहीं रख रहा अरब कंट्रीज नहीं रख रहें टर्की नहीं रख रहा पाकिस्तान नहीं रख रहा सबने इनको रिजेक्ट कर दिया है और यह कह दिया है कि हम पैसे देढ़ेंगे क्यों कोई भी रखने को तयार नहीं है जबकि सेम रिलीजन के हैं तो ये एक चिंता का विशे भी हो डिसकुशन का भी खैर तो इस ट्रीटी के बाद ये ट्रीटी जो है 140 देशों ने साइन कर रखिये USA and Venezuela are parties only to the protocol ये सिर्फ protocol तक सीमित है countries that have refined the refugee convention are obliged to protect refugees that are on their territory in accordance with its terms तो जिन लोगों ने जिन देशों ने साइन कर रखिये हैं उनका करतव है कि वो इसका पालन करें अब थोड़ी सी रोहिंग्या refugees के बारे में बात पर लेते हैं थोड़ी सापको basic clear कर देता हूं कि रोहिंग्या Muslims जो हैं वो described किये जाते हैं United Nations के द्वारा as the most persecuted minority in the world कि सबसे जाधा persecuted minority इनको बोला हुआ United Nations ने और 2017 में यह जो रोहिंग्या Muslims हैं यह अपने घरों को घरों से छोड़ कर आये थे जब वहां पर म्यानमार की जो military थी उसका crackdown शुरू हो गया था military operation वहां शुरू हो गये थे और उनके discrimination से बचने के लिए जो म्यानमार में हो रहा था रोहिंग्या Muslims ने मतलब पिछले एक दशक से यह एक देश से दूसरे देश जा रहे हैं वहां से निकले जो बुद्धिस majority country था नियरेस बांगले देश और अधर countries including India में भी यह आ गए और in spite of not being a party to the 1951 refugee convention and 1967 protocol India has been one of the largest recipients of refugees in the world आप सोच के देखे के जो देश उस treaty का हिस्सा नहीं है उसी देश में सबसे जादा refugee आ रहे हैं तो यह एक अच्छी बात कही है बुरी बात कही है मैं तो यह फैसला आप पे छोड़ता हूँ आप अपना बुद हो चीए कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताइएगा कि क्या ऐसा होना चाहिए कि एक देश जो ट्रीटी का पार्ट नहीं है उसी देश में सबसे ज़्यादा refugees आ रहे हैं और सरकार उनको वोट बैंक पॉलिटिक्स के नाम पर फिर उनके ideas भी बन जाते हैं उनके सारे you know उनको voting rights भी मिल जाते हैं फिर वोट भी देते हैं डेमोग्राफी चेंज भी होता है तो बहुत सारी जो एक भारत की जो विरासत है ना पूरी वो खत्रे में पढ़ जाती है फिर जब कोई बाहर का इंसान आप सोचिए आपके पडोस में अगर कोई बाहर का इंसान आकर रह सिकता अलग है सोचने समझने की क्षमता अलग है उसका बलीव सिस्टम अलग है तो अगर वो इतनी बड़ी तादात में आएंगे ठीक है थोड़े समय के लिए अगर आप आना चाहते हैं आप दुखी है सताय हुए तो उसमें कोई बुराई नहीं है लेकिन एक हद से ज्या जय भारत वन्य मातरम भारत माता की जय